हेलो फ्रेंड्स, जो DUbuddy का आपका कॉलेज predictor है वहाँ पे आप लोगों को जब आप क्लास ट्वेल्थ के सब्जेक्ट्स फिल कर दोगे उसके बाद CUET सब्जेक्ट्स में जाओगे तो ये मार्क्स जो हैं आप लोगों को अपलोड करने पड़ेंगे एज ए स्क्रीनशॉट जो आप लोगों का CUET का स्कोर कार्ड आया है उसका। लेकिन कंप्लीट आप लोगों को स्क्रीनशॉट नहीं डालना है क्योंकि इसमें बच्चों को भी ये लगता है कि हमारी प्राइवेसी, हमारे रोल नंबर वगैरह डिटेल्स ले रहे हैं। हमें सिर्फ और सिर्फ आपके जो मार्क्स हैं वो चाहिए। तो उसके लिए हमें, हमने जो है ओ सी आर रीडर जो लगाया है उसमें आपको क्या करना है, इसको एडिट करना है, अपने स्कोर कार्ड को क्रॉप करना है आपको एंड इतना ही रखना है जितने में सिर्फ और सिर्फ आपके मार्क्स या फिर आपका जो स्कोर है वो बचे, ठीक है, आपके सब्जेक्ट्स बचें एंड आपका स्कोर जो है वो बचे, ठीक है। आप ऐसे कर लेंगे। अब काफ़ी बच्चों के में इतना करने के बाद सेव करके अपलोड करेंगे तो हो जाएगा। कुछ लोगों के में दिक्कत आ रही है परसेंटाइल स्कोर को लेकर के। जब हम लोग बीटा टेस्टिंग पे जा रहे थे तो कुछ बच्चों का बोलना था कि भैया परसेंटाइल स्कोर को पिकअप कर ले रहा है। अगर आपके परसेंटाइल स्कोर को पिक कर रहा है, मतलब आपके जो नॉर्मल स्कोर है उसकी जगह अगर परसेंटाइल स्कोर को डाल रहा है तो आप अपने परसेंटाइल स्कोर को ऐसे करके छुपा सकते हैं। ये फीचर इंस्टाग्राम पे भी एक दो बच्चों ने बताया कि इंस्टाग्राम पे भी ऐसे ड्रॉ करने का ऑप्शन आता है, वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ से भी आप लोग कर सकते हैं, या फिर अगर डायरेक्ट एडिटर आपके फ़ोन में है तो ऐसे करके आप लोगों को छुपा देना है। उसके बाद इसको कर देना है आपको सेव। सेव करने के बाद आप जाएंगे अगेन DUbuddy ऐप में, अपलोड फ्रॉम गैलरी करेंगे, then जो आपने ये क्रॉप किया है इसको करके एक्सट्रैक्ट मार्क्स कर देंगे। एक्सट्रैक्ट मार्क्स करने के बाद देखते हैं कि आप लोगों का जो सब्जेक्ट हैं उनके मार्क्स आपको यहाँ पे दिखने स्टार्ट हो जाएंगे। ये प्रोसेस लगभग आपकी जो है 20 से 50 सेकंड के बीच लेती है, depending on your number of subjects and internet connection, ठीक है। सो इसमें आप देखेंगे कि जो आपके स्कोर कार्ड पे मार्क्स थे एंड जो सब्जेक्ट्स थे वो यहाँ पे एंटर हो गए हैं। अगर एक बार में नहीं होता है तो दो तीन बार री अपलोड करके ट्राई कर देना। ऑल्दो ये फीचर अभी सही चल रहा है, अगर आप ऐसे करके अपलोड करते हो तो अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद आप लोगों की कोर्स एलिजिबिलिटी एंड जो आगे के फीचर्स हैं वो आप लोगों को यहाँ पे दिखने लग जाएंगे कि कहाँ कहाँ पे आप लोग जो है एलिजिबल हो, किस कोर्स के अंदर एलिजिबल हो।